हेलो एवरीवन, सभी को मेरा नमस्कार। दोस्तों स्वागत करता हूं आपका डेवलपिंग सक्सेस यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज हम स्टार्ट करेंगे verb की सेकंड एक्सरसाइज। सेकंड का मतलब ये हो गया कि हम लोगों ने अभी कुछ दिन पहले फर्स्ट एक्सरसाइज को फिनिश किया था, जिसमें कि बहुत सारे क्वेश्चंस हमारे प्रीवियस एग्जाम्स में आए हुए थे। फिर वो चाहे दोस्तों SSC का हो, चाहे वो CHSL हो, CGL हो, एमटीएस हो, इन सभी एग्जाम्स में इन सब क्वेश्चंस को रिपीटेशन मोड में लिया गया था। और सीयूईटी को भी देखते हुए दोस्तों ये क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट हैं। तो कुछ क्वेश्चंस हम लोग वहां पे छोड़ दिया था हम लोगों ने, तो यहां ये क्वेश्चंस हम लोग कंप्लीट करेंगे verb की एक्सरसाइज को और देखेंगे कौन से ऐसे क्वेश्चंस हैं जिनके आने की प्रोबेबिलिटी बहुत है। जी हाँ, एग्जैक्टली, बिल्कुल सही सुना। So I just came over here for those all questions, for you all, with those all questions which have the highest probability to be over there in your exam. ठीक है, तो दोस्तों आइए स्टार्ट करता हूं मैं पार्थ आप सभी के लिए, आप सभी के सामने। दोस्तों स्टार्ट करेंगे नंबर वन से, कोशिश करेंगे मेरे साथ करने की, मैं आपको सभी के आंसर्स बताता हुआ जाऊंगा, लेकिन फिर भी कोशिश करें कि पहले आप करें एंड then later आप मुझे सुने। ठीक है, लेटर का मतलब ये हो गया कि आप मुझे साथ ही साथ सुनते जाएं, लेकिन सबसे पहले आप उसको कंप्लीट करेंगे, राइट। और हाँ, इसमें सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज जो एक है वो ये है कि वीडियो को यदि अभी आपने शेयर नहीं किया अपने दोस्तों तक, तो प्लीज वीडियो को शेयर जरूर कर दें और साथ ही साथ इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर दें, राइट एवरीवन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, प्लीज लाइक करना ना भूलें। स्टार्ट करेंगे नंबर वन क्वेश्चन से आप सभी की स्क्रीन पर आप सबके लिए। सो ये रहा नंबर वन आज का, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है जो पिछले एग्जाम्स में आए हुए थे, तो मजा आने वाला है आप सभी को दोस्तों, इसीलिए दिल थाम के बैठ जाइए और हर एक क्वेश्चन को इत्मीनान के साथ बहुत अच्छे तरीके से करेंगे। नंबर वन ने कहा would you dash some ice cream. बचपन से पढ़ते हुए आए हैं, स्पोकन में सबसे इंपॉर्टेंट सेंटेंस होता है और हम लोग डेली यूज में भी लाते हैं, लेकिन हमें समझना पड़ेगा इसका कॉन्सेप्ट क्या है। कॉन्सेप्ट राइटर ने कहा would you dash some ice cream. तो दोस्तों वुड you के बाद, मतलब वुड यहां पे verb यूज हुई है और क्वेश्चन मार्क यूज हुआ है, मोडाल पहले यूज हो गया, इसका मतलब क्वेश्चन पूछा गया है, और वुड हमेशा verb की फर्स्ट फॉर्म लेता है, तो बी लाइक्ड आएगा नहीं, verb की थर्ड फॉर्म आएगा नहीं, बी लाइकिंग आईएनजी फॉर्म आएगा नहीं, और मैंने अभी आपसे मना किया था सेकंड थर्ड फॉर्म आएगी नहीं, तो ये भी गलत हो गया। तो आपके पास केवल एक ही ऑप्शन बचा एंड that is a, और वैसे भी आप सभी इसका आंसर जानते होंगे, मुझे बताएंगे कितने लोगों ने यहां पे इसका आंसर सही दिया था। तो right answer is would you like to have some ice cream, क्या तुम कुछ आइसक्रीम लेना पसंद करोगे। वुड you like, ये एक फ्रेज भी है वुड you like, और इसको हम ग्रामेटिकल वे में भी समझ सकते हैं कि would you like to have means क्या तुम कुछ पसंद करोगे लेना। सो, यहां पे would you like to have some ice cream, would you like to have some sleep, would you like to have some parathas with curd, whatever. तो would you like to have, ठीक है। तो चलिए आइए स्टार्ट करते हैं नंबर सेकंड क्वेश्चन आप सबकी स्क्रीन पर। The gypsies dash the village.
a few days ago. यदि आपने मेरी पिछली क्लास को बहुत ध्यान से देखा है तो आपने देखा होगा कि मैंने आपको बताया है कि जहां वर्ड अगो आता है वहां हम कौन सा टेंस यूज करते हैं। तो बताओ जल्दी से कौन सा टेंस यूज करते हैं। जी हां, यदि आपने मुझे बताया है पास्ट इंडेफिनिट तो आप बिल्कुल सही हैं। वर्ड अगो हो या फिर यस्टरडे हो, ये दोनों ही वर्ड दोस्तों क्या लेते हैं, ये दोनों ही वर्ड लेते हैं पास्ट इंडेफिनिट। पास्ट इंडेफिनिट का मतलब ये हो गया वर्ब की सेकंड फॉर्म। तो जहां वर्ब की सेकंड फॉर्म यूज हो जाए वही कहलाता है पास्ट इंडेफिनिट। तो यहां पे सेकंड फॉर्म कहां है, the gypsies left. C is the right answer. C आपका सबसे कॉमन और सही आंसर हो गया। The gypsies left the village a few days ago. Gypsies जो हैं उन्होंने गांव को छोड़ दिया कुछ दिन पहले ही। देखिए हैव लेफ्ट प्रेजेंट परफेक्ट को दिखाता है, तो प्रेजेंट परफेक्ट टेंस आएगा नहीं यहां पे। वुड हैव लेफ्ट ये पास्ट को दिखाता है, लेकिन पास्ट परफेक्ट का फ्रेज है ये। वुड हैव लेफ्ट ये गलत है, और हैड लेफ्ट ये तो भैया टिपिकल पास्ट परफेक्ट है, तो पास्ट परफेक्ट आएगा नहीं। क्यों नहीं आएगा पास्ट परफेक्ट? क्योंकि अगो लगा है। तो one and only option we have is C, right. चलो नंबर नेक्स्ट, नंबर थर्ड, जल्दी से करो, बताओ क्या आना चाहिए। राइटर ने कहा इफ दे पुट डैश, यहां पे क्वेश्चन मार्क है, क्या आना चाहिए? About the crabs they would not have decided to picnic there. यदि उनको मालूम होता केकड़ों के बारे में, क्रैब्स मींस केकड़ों के बारे में, तो वो वहां सोचते भी नहीं पिकनिक मनाने की। तो यदि उनको पता होता, दोस्तों ये क्वेश्चन है कंडीशनल सेंटेंसेस का, और कंडीशनल सेंटेंस यदि मैं गलत नहीं हूं तो हम सब पढ़ चुके हैं और आप जानते भी हैं कंडीशनल सेंटेंस कौन से होते हैं, जहां पास्ट कंडीशनल, जहां जो काम एक काम से पहले हुआ है वो आता है पास्ट परफेक्ट में, राइट, और जो काम बाद में हुआ है वो आता है पास्ट इंडेफिनिट में। तो देखना आपको यह है कि यहां पे एक वर्ड यूज हुआ है they would not have decided. Sentence ने क्या कहा? सेंटेंस में फिर से कहा इफ दे पुट डैश, यदि उनने if they put dash about, तो भाई क्या है, इफ, दोस्तों यहां पे पुट वर्ड गलत है क्योंकि पुट यहां पे वर्ब है, ये पुट वर्ड ही नहीं आएगा यहां वर्ड, क्योंकि पुट से कोई मीनिंग नहीं निकलेगा, पुट हटा दें। If they dash about the crabs they would not have decided to picnic there. तो यहां पे क्या आना चाहिए, यदि उनको पता होता पिकनिक के बारे में तो उन्होंने डिसाइड नहीं किया होता वहां पिकनिक में जाने के लिए। तो हमें पास्ट परफेक्ट लगाना है। पास्ट परफेक्ट मतलब यदि उनको पहले पता होता तो कोई काम सबसे पहले पता होता उसके बाद तो डिसीजन लिया जाएगा। तो जो काम पहले हो गया या पहले पता होना चाहिए था वो पास्ट परफेक्ट में आएगा, इसीलिए यहां पे आएगा if they had known about the crabs. Had known का मतलब पता होना, तो if they had known about the crabs, यदि उनको क्रैब्स के बारे में पता होता, they would not have decided to picnic there. यहां पे न्यू का यूज नहीं होगा, डिड नो नहीं होगा, वेर नोइंग नहीं होगा, बाकी सब गलत है। So one and only past perfect should be the right answer. ठीक है, चलो नंबर 4। अच्छा ये ध्यान रखेंगे वहां पे पुट नहीं है, मैं आपको दोबारा बता दूं, पुट वर्ड गलत साउंड कर रहा है। नंबर 4 बताइए क्या सही आंसर होना चाहिए नंबर 4 का। ऑप्शन आप सभी के सामने है। राइटर ने कहा since I dash charge he came here on at least 8 occasions. वही वाली बात आ गई, कंडीशन को यदि आप ध्यान से देखें तो since I dash, since I dash he came here, यहां पे मेरे अंदाज से चार्ज वर्ड भी कोई वर्ड सही नहीं है, क्योंकि सिंस I, यदि मैं कुछ भी लगाऊं, हैड अज्यूम्ड या assumed, since I had assumed charge, here should not be charge, यहां पे कोई एक दूसरा वर्ड होना चाहिए। सेंटेंस का पहले मीनिंग समझ लेंगे। यदि जहां तक मुझे ध्यान है, since I had assumed he came here, तो वो यहां आया है ऑन एटलीस्ट 8 ओकेजन्स, 8 ओकेजन्स में, 8 अवसरों पे यहां आ चुका है। तो यहां पे देखने वाली बात यह है, ही के बाद केम आया है। केम का मतलब ये क्या हो गया भाई, पास्ट इंडेफिनिट। और अभी अभी हमने दोस्तों एक चीज, छोटी सी चीज समझी थी कि पास्ट इंडेफिनिट के साथ कंडीशनल सेंटेंस में, अभी मैंने आपको पहले बताया था यदि आपने ध्यान दिया हो, पास्ट इंडेफिनिट के साथ कंडीशनल सेंटेंस में हम पास्ट परफेक्ट का यूज करते हैं। तो जब यहां पे पास्ट इंडेफिनिट यूज हो गया तो यहां पे पास्ट परफेक्ट टेंस यूज होना चाहिए। So one and only A is the right answer. तो आंसर क्या बन गया हमारा, since I had assumed he came here on at least 8 occasions. Here should not be assumed, have been assumed or had been assuming. बाकी सब बिल्कुल गलत है। Right everyone? Come on. मस्ती के साथ जल्दी से बताओ नंबर 5 में क्या आना चाहिए। I dash of him since he left this city. ये कंडीशनल सेंटेंस दूसरा कंडीशनल सेंटेंस है। यदि सिंस का यूज बीच में हो जाए पास्ट इंडेफिनिट के साथ, जी हाँ बिल्कुल सही सुना आपने, इसको दोबारा लिख लीजिएगा अपने पास। If we use since in between of the sentence with past indefinite, then next sentence or the sentence basically which is used before that should always be in present perfect tense. जी हाँ एग्जैक्टली, यदि सिंस के साथ पास्ट इंडेफिनिट टेंस लगा है तो दूसरा जो सेंटेंस है वो हमेशा प्रेजेंट परफेक्ट में होगा। यहां पास्ट परफेक्ट नहीं आएगा। क्यों नहीं आएगा? क्योंकि पास्ट परफेक्ट तो वहां लगता है जहां काम पहले हो चुका है, लेकिन यहां काम देखिएगा बाद में होगा। सेंटेंस ने कहा I dash of him since he left the city. जब से उसने सिटी छोड़ी है, I dash was never heard, I have never had, Never, uh, been heard, had never been heard या हैव नेवर बीन हर्ड। हैड आएगा नहीं, वॉज आएगा नहीं। अब हैव नेवर बीन हर्ड और हैव नेवर हर्ड, तो आपके पास केवल एक ही ऑप्शन बचा। I have never been heard का मतलब हो गया कि मुझे नहीं सुना गया, तो यहाँ पे ये वाला गलत है, केवल आपके पास डी ऑप्शन बचा जिसने कहा आई हैव नेवर हर्ड, मैंने कभी नहीं सुना है उसके बारे में जब से उसने सिटी छोड़ी है। तो सिटी उसने पहले छोड़ दी, तो सिंस सिटी पहले छोड़ दी, ये पास्ट इंडेफिनिट में यूज हुआ, इस पे तो हम छेड़खानी नहीं कर सकते। और मैंने उसके बारे में उसके बाद से नहीं सुना, मतलब बाद में कोई काम हुआ है, तो ये प्रेजेंट परफेक्ट में आएगा। क्यों? क्योंकि पास्ट इंडेफिनिट ऑलरेडी यूज हो चुका है, जिसमें हमें छेड़खानी नहीं करनी। तो सिंस के साथ यदि हमने पास्ट इंडेफिनिट टेंस यूज किया है बच्चों, लर्न कर लो, तो बाद वाला सेंटेंस जो होता है, बाद वाला कहें या फिर बचा हुआ कहें या जिसमें हमें फिलर भरना है, वो हमेशा प्रेजेंट परफेक्ट में होगा। ये एरर्स में भी आता है, इसीलिए have never heard must be the very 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 right answer. Right everyone? यदि आपको समझ में आ गया तो जल्दी से कूद जाओ नंबर सिक्स पर और बताओ मुझे क्या होना चाहिए। सेंटेंस ने कहा last summer the students went to the village. पिछले समर, पिछली गर्मियों में स्टूडेंट्स जो हैं वो कहां गए? वो गांव को गए। एंड डैश फार्मर्स, और क्या की उन्होंने? फार्मर्स की हेल्प की। हम सभी जानते हैं एंड के साथ दोनों साइड वर्ब जो होती हैं वो सिमिलर आती हैं, सेम वर्ब आती हैं, क्योंकि जो काम वहां हुआ है एंड के बाद वही सेम टाइम पे काम हुआ होगा। तो वही राइटर ने कहा last summer the students went to the village, पिछले समर, पिछले गर्मियों में स्टूडेंट जो हैं वो गांव गए और उन्होंने हेल्प की फार्मर्स की, तो मतलब and help the farmers, C must be the right answer. ठीक है, यहां पे for helping the farmers and for helping senseless है, एंड टू हेल्प गलत है, एंड हैड टू हेल्प करनी थी, आ, सेंसलेस, इसीलिए वन एंड ओनली सी जो है वो आपका सही आंसर हो गया। मैं आशा करता हूं कि आप सभी को मेरी बात बहुत अच्छे समझ में आ रही होगी। जल्दी से करो नंबर सेवन क्या होना चाहिए। He overheard all that his friend dash, क्या आएगा? ही ओवरहर्ड, उसने ऐसा सुना कि उसके सभी जो दोस्त हैं वो क्या हुए, had commented, has comments, was commented that या हैज बीन कमेंटेड, क्या होना चाहिए? सिंपल है, सेंटेंस में दोस्तों पास्ट इंडेफिनिट यूज हो गया, ही ओवरहर्ड, तो भैया बाद वाला क्या होगा? Past perfect. तो ही ओवरहर्ड ऑल, उसने सुना, तो क्या सुना? कोई घटना घट गई होगी उसके बारे में तो सुना, तो ही overheard all that his friend had commented, तो A must be the very right answer. A जो हो गया वो इस सेंटेंस का सबसे सटीक आंसर हो गया। He overheard all that his friend had commented, that must be the very right answer. Is it clear सभी को? Come on. Number eight, The old man could not remember where he dash his money. आप यदि सेंटेंस को बहुत ध्यान से पढ़ रहे हैं दोस्तों तो आप इनको बहुत ही आसानी से कर पाएंगे, क्योंकि लगभग लगभग जो सेंटेंस आ रहे हैं वो एक ही तर्ज पे हैं, राइट। एक ही तर्ज इन द सेंस वो एक ही प्लेटफॉर्म पे बेस है। यहां भी देखेंगे the old man could not remember, could के संग वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आई है, आती भी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही है, मोडाल्स के संग हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। यह है पास्ट इंडेफिनिट। तो घटना जो घटी है यदि वो पहले घटी होगी इससे तो पास्ट परफेक्ट में होगी, ठीक है, इसके बाद घटी होगी तो वो प्रेजेंट परफेक्ट में होगी। तो the old man could not remember, old old man को, उस बूढ़े व्यक्ति को, वृद्ध व्यक्ति को याद नहीं रहा कि where he dash his money, उसने अपना मनी कहां रखा था। तो मनी जो है उसने पहले रखा होगा, याद बाद में किया होगा। तो पहले रखा था मतलब पास्ट परफेक्ट टेंस, तो पास्ट परफेक्ट का मतलब हो गया ना तो डिपॉजिट्स, इज डिपॉजिटिंग गलत है, विल डिपॉजिट फ्यूचर है, one and only C had deposited. Old man को याद नहीं था कि उसने अपना मनी, अपना रुपया कहां डिपॉजिट किया, ठीक है, सिंपल था। नंबर नाइन करिए, two years have passed since he dash, दो साल बीत चुके हैं जब से, since he dash, has come, come, came, had come. आपको ये बिल्कुल अच्छे से आता होगा क्योंकि आपने अभी अभी इसे किया था। Two years have passed, have passed आ गया यहां पे, प्रेजेंट परफेक्ट, और प्रेजेंट परफेक्ट इससे पहले कोई घटना घटी है तो वो पास्ट परफेक्ट में नहीं आएगी, क्योंकि प्रेजेंट परफेक्ट के संग पास्ट इंडेफिनिट जाता है, ना कि पास्ट परफेक्ट। तो पास्ट परफेक्ट तो खैर हाँ है, दे रखा है, गलत है, प्रेजेंट परफेक्ट आएगा नहीं, प्रेजेंट आएगा नहीं, one and only past indefinite बचा। तो जितने भी स्टूडेंट्स ने यहाँ पे सी को चूज किया है वो सब बिल्कुल सही है। मुझे बताएंगे कि आपकी चॉइस क्या रही थी यहाँ पे। टू इयर्स हैव पास्ड, दो साल बीत चुके हैं, सिंस जब से ही केम हियर, वो यहां आया है, मतलब वो पहले आ गया तो प्रेजेंट परफेक्ट नहीं, पास्ट इंडेफिनिट, और चूंकि यहां पे प्रेजेंट परफेक्ट ऑलरेडी दे रखा है तो sentence complete. Two years have passed. और मैंने आपको एक चीज बताई थी, सिंस के साथ हम पास्ट इंडेफिनिट टेंस यूज करते हैं, अभी अभी आपने देखा हो तो हमने पढ़ा था, ठीक है। चलिए, मैं आशा करता हूं दोस्तों कि आप सभी को मेरी बात बहुत अच्छे से समझ में आ रही होगी and everybody is getting each and every point. यदि स्टिल किसी को कोई क्वेश्चन है तो प्लीज मुझसे जरूर पूछें। जल्दी से बताएं इसे क्या होना चाहिए। The mechanic dash the vehicle since this morning. बच्चों क्या होगा? The mechanic dash the vehicle since this morning. तो यहां पे सेंटेंस में सिंस आ गया। हम सभी जानते हैं कि सेंटेंस में कभी भी सिंस का यूज दे रखा हो या फिर बच्चों फॉर का यूज दे दिया जाए तो यदि सेंटेंस में सिंस का यूज दे रखा है या फॉर का यूज दे रखा है तो इन दोनों के साथ हम परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस यूज करते हैं और खासकर प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस। तो सेंटेंस होना चाहिए the mechanic has been repairing the vehicle. Mechanic जो है वो उस व्हीकल को रिपेयर कर रहा है, कब से? सुबह से। तो has been repairing, C is the right answer. Repaired past indefinite, repairing ये बिल्कुल बर्बाद है, will be repairing future continuous बिल्कुल गलत है। So one and only C again is the right answer. Number 11, there will be a rush for seats when the train dash. Seats के लिए रश होगा जब ट्रेन क्या करेगी? Will arrive, arrived, is arriving या arrives. 11th में क्या आना चाहिए आप सभी को बताना है मुझे। आप सभी को मालूम है there will be a rush, rush होगा, भगदड़ होगी सीट्स के लिए। When the train, जब ट्रेन, सेंटेंस में व्हेन आ गया, आप सबको ये बात समझ लीजिए, गांठ मान लीजिए, ये कंडीशनल सेंटेंसेस कहलाते हैं। सेंटेंस में डब्ल्यू एच फैमिली आ जाए, ठीक है, और यहाँ पे दो घटना घट रही है। जब ट्रेन आ जाएगी, there will be a rush, rush होगा जब ट्रेन आ जाएगी, मतलब दोनों का फ्यूचर में निकल रहा है। लेकिन फ्यूचर वाला यदि कोई भी कंडीशनल सेंटेंस होता है तो वहां दो टेंस होते हैं, एक होता है प्रेजेंट इंडेफिनिट और एक होता है फ्यूचर इंडेफिनिट। तो यहां फ्यूचर इंडेफिनिट आ गया तो बाद वाला प्रेजेंट इंडेफिनिट होना चाहिए। ट्रेन सिंगुलर है तो अराइव्स आपका सही आंसर है। Will arrive future नहीं आएगा, पास्ट नहीं आएगा, प्रेजेंट कंटिन्यूअस नहीं आएगा, तो आपके पास केवल एक ही ऑप्शन बचा and that is arrives. There will be a rush for seats when the train arrives. Is it clear? Sure? Video को लाइक जरूर कर लें दोस्तों प्लीज, और साथ ही साथ इसे शेयर करना ना भूलें, इसे शेयर जरूर करें अपने दोस्तों के साथ, ठीक है। चलिए नंबर नेक्स्ट, नंबर 12 आप सभी की स्क्रीन पर पढ़ें एक बार और देखें और बताएं क्या आंसर होना चाहिए। ट्वेल्थ में राइटर ने क्या कहा आपसे? I have dash Lakshmi for the past 12 years. तो I have, सभी को मालूम है हैव के संग भैया वर्ब की थर्ड फॉर्म ही आती है, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। तो आई हैव न्यू, नो और नोज सब बर्बाद हैं। आई हैव नोन लक्ष्मी। देखिए सिंस और फॉर के साथ हम present perfect continuous tense use करते हैं, लेकिन यदि ऑप्शन में ही नहीं दे रखा तो प्रेजेंट परफेक्ट भी यूज करते हैं। इससे हमें ये चीज सीखने को मिलती है, तो इसीलिए सी जो है वो आपका सही हो गया। I have known Lakshmi for the past 12 years, मैं पिछले 12 सालों से लक्ष्मी को जानता हूं। चलो नंबर 13 सभी के सामने है, जल्दी से पढ़ें और बताएं। The engineers dash the bridge since last year, फिर से सिंस आ गया, तो जहां सेंटेंस में सिंस और फॉर दे रखा हो वहां आप सभी को मालूम है हमें क्या यूज करना है, परफेक्ट कंटिन्यूअस। तो हैव रिपेयर्ड, हैड रिपेयर्ड और are repairing, they all are wrong.
C is the right answer. The engineers have been repairing this bridge. Engineers जो हैं वो इस ब्रिज की मरम्मत कर रहे होंगे। कब से? लास्ट ईयर से। कर रहे होंगे नहीं, कर रहे हैं, श्योरिटी है, कर रहे हैं, क्योंकि हैव बीन रिपेयरिंग है ये। मुझे बताएंगे लास्ट में कि आप में से ऐसे कितने मेरे दोस्त हैं जिनके सारे के सारे सही थे या फिर कितने सही थे, आउट ऑफ कितने नंबर थे, please let me know. Number 14 everyone, it was said of Akbar, Akbar के बारे में कहा गया क्या, that he rarely dash more than 3 hours a day, कि वो एक दिन में 3 घंटे क्या किया करता था, मुश्किल से ही सोआ करता था। तो यहां पे आपके सामने ऑप्शन है स्लीप्स, स्लीपिंग, हैड स्लेप्ट या फिर स्लेप्ट। तो what should be the right answer, क्या से आंसर होना चाहिए? It was said of Akbar, Akbar के बारे में कहा जाता था दैट ही रेयरली, वो मुश्किल से ही सोता था 3 घंटे से ज्यादा, मोर देन 3 आवर्स अ डे। तो दोस्तों यहां पे कोई कंडीशन की बात नहीं की गई है, ऐसे में हम सिंपल पास्ट इंडेफिनिट को चूज करते हैं। It was said of Akbar that he sleeps आएगा नहीं, कंटिन्यूअस आएगा नहीं, हैड स्लेप्ट नहीं आएगा, केवल डी आंसर आएगा, स्लेप्ट। बहुत सारे स्टूडेंट्स का क्वेश्चन ये होगा कि सर हैड स्लेप्ट क्यों नहीं। देखिए हैड स्लेप्ट आप जब लगाएंगे जब सेंटेंस में बहुत पहले की बात की गई थी लेकिन उसमें कंपैरिजन किया गया हो, यहां पे ऐसा नहीं दे रखा, या फिर टाइम दे रखा हो तो ऐसा भी नहीं दे रखा। जब सेंटेंस सिंपल हो और कितना भी पुराना सेंटेंस हो तो आप मोस्ट प्रोबेबली पास्ट इंडेफिनिट टेंस का यूज करते हैं। इसीलिए हम लोगों ने दोस्तों यहां पे डी को चूज किया, स्लेप्ट। हैड स्लेप्ट बिल्कुल भी मत सोच लीजिएगा, ठीक है, क्लियर हुआ। 15, there dash any message from my teacher since she moved to London. क्या कोई मैसेज आया, मतलब क्या तो नहीं है यहाँ पे, देयर डैश एनी मैसेज, कोई भी मैसेज नहीं है मेरी टीचर की साइड से जब से वो लंदन मूव हुई है, सिंस she move to London, जब से मेरी टीचर जो है वो लंदन गई है तब से उसकी तरफ से कोई भी मैसेज नहीं आया है। तो what must be here, there is not any message, was not, has not been या had not been. What should be the right answer? मैंने आपको बताया था सिंस के साथ यदि पास्ट इंडेफिनिट टेंस आ जाए तो इसका मतलब यह है कि सिंस पास्ट इंडेफिनिट ले रहा है तो इससे पहले वाला हमेशा प्रेजेंट परफेक्ट लेगा। तो कहां है present perfect? Has not been. C must be the right answer. तो राइटर ने कहा there has not been any message. दोस्तों हैज बीन, बीन जो होता है वो बी की फॉर्म होती है जो दिखाती है किसी भी चीज का प्रेजेंट होना। तो there has not been any message, कोई भी मैसेज नहीं है मेरी टीचर की साइड से जब से वो लंदन मूव हुई है, ठीक है।
हैड नॉट नहीं आएगा, बाकी सब गलत है। 16, I dash hard to establish the validity of the theory from morning. Writer ने क्या कहा, पहले इसको अच्छे से समझें, क्या होगा। I dash hard to establish, बड़ी मुश्किल से जो भी कर रहा हूं मैं एस्टेब्लिश करने की वैलिडिटी को of the theory from morning. अब यहां पे दिक्कत यह है कि हमने देखा था कि सिंस और फॉर के साथ हम क्या लगाते हैं, परफेक्ट कंटिन्यूअस, लेकिन फ्रॉम की संख्या लगाएंगे तो आई एम ट्राइंग, क्या डी सही है, ट्राइड गलत है, हैड ट्राइड गलत है। अब बचा ए, हमें देखना है दोस्तों कि क्या सही होना चाहिए था। I have been trying hard to establish the validity of the theory from morning या I am trying hard to establish, what should be the very right answer. तो सोचने वाली बात यह है, हम सभी ने बचपन से पढ़ा है कि सिंस और फॉर के साथ यदि टाइम दे रखा हो तो हम परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस लगाएंगे। तो यहां या तो मैं ये गलत मान लूं कि फ्रॉम गलत है, यदि फ्रॉम गलत है तो यहां पे सिंस लगा दें, सिंस मॉर्निंग। तो भाई हम गलत तो नहीं मान सकते किसी भी चीज को, हमें एरर करने की अनुमति नहीं है, हमें तो सेंटेंस को फिल करना है। तो यहां पे मैं ये भी कह सकता हूं I am trying hard to establish, मैं कोशिश कर रहा हूं वैलिडिटी ऑफ द थ्योरी, जो वैलिडिटी ऑफ द थ्योरी है उसको एस्टेब्लिश करने की, कब से, सुबह से। तो कोई काम बहुत पहले से हो रहा है उसके लिए हम परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस लगाते हैं। हमारा मतलब सिंस और फॉर से बिल्कुल नहीं होता, ठीक है। सिंस और फॉर लगे हैं तो वेल एंड गुड है, ये इस बात की पुष्टि करता है कि हमें परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस लगाना है, लेकिन नहीं है तो इसका मतलब ये नहीं है कि हम परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस नहीं लगाएंगे। टाइम दे रखा है ना, सॉरी मॉर्निंग दे रखा है ना टाइम, यदि टाइम दे रखा है और कोई काम तब से चल रहा है लॉन्ग टाइम से, तो परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस आना है। इसीलिए इसमें आप ए को ही चूज करेंगे, इसमें गलती से आप एम ट्राइंग का यूज ना करें, ठीक है। ये अलग बात है कि यहां पे हम फ्रॉम की जगह राइटर को मोस्ट प्रोबेबली सिंस लिखना चाहिए था, लेकिन एग्जाम में चूंकि आ जाता है तो ध्यान रखेंगे, उससे हमारा मतलब नहीं है। वो लिखता है सिंस तो वेल एंड गुड है, यदि नहीं लिख पा रहा है और फ्रॉम है तो हमें अपनी ग्रामर को देखना है। Number 17 everyone, he told me that he dash the movie. उसने मुझसे कहा कि वो क्या किया था उसने मूवी के लिए। He is finished, was finished, had finished या not finished. What should be the right answer? तो सिंपल सी बात है, उसने मुझसे कहा तो मुझसे कहा, उससे पहले उसने कोई काम कर लिया होगा, तो इज फिनिश्ड गलत है, वॉज फिनिश्ड गलत है, नॉट फिनिश्ड नहीं आएगा, तो he had finished, C is the right answer. उसने मुझसे कहा कि उसने मूवी फिनिश कर ली है, he had finished, C is the right answer. Simple है दोस्तों। कंडीशनल पास्ट वाले ये तो आपको बहुत मस्ती समझ में आ रहे होंगे, ये आपके दिमाग में बहुत अच्छे से जा रहे होंगे, राइट। मैं फिर से रिपीट करूंगा, इनको क्लास कंप्लीट होने के बाद दोबारा कर लेंगे, एक भी गलत होने की कोई गुंजाइश नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और यदि कहीं कोई क्वेश्चन है तो कमेंट बॉक्स में जरूर छोड़ें।
Number 18, if I dash a doctor I would serve the poor. यदि मैं डॉक्टर होता तो मैं गरीबों को सर्व करता। तो if I am a doctor, if के संग एम आता नहीं है, हैड बीन आएगा नहीं, वॉज आएगा नहीं। ये ध्यान रखें, आई अपने साथ वॉज लेता है, लेकिन कंडीशनल सेंटेंस में, मतलब यदि आई के संग इफ आया है तो हम हमेशा वर का यूज करते हैं, डब्ल्यू ई आर ई। तो सेंटेंस होना चाहिए इफ आई वर, ठीक है। आपका सी जो है वो सही आंसर है। If I were a doctor, यदि मैं डॉक्टर होता तो मैं क्या करता, I would serve the poor, तो मैंने गरीबों को, गरीबों की सेवा की होती, मैंने गरीबों को सर्व किया होता, ठीक है। Number next, the officer dash the car to speak to driver. Driver से बात करने के लिए ऑफिसर ने कार को क्या किया, स्टॉप्स। भैया देखिए कुछ किया ना तो पास्ट आएगा, प्रेजेंट आएगा नहीं। Has stopped, stops present indefinite, has stop present perfect गलत है। यहां पे कोई कंडीशनल सेंटेंस की बात हुई नहीं है तो हैड स्टॉप्ड आएगा नहीं। तो यहां फिर से आपके पास एक ही ऑप्शन बचा है एंड दैट इज सी। देखिए ऐसा नहीं है कि एग्जाम में भी आप हमेशा सी लिख के आ जाएं, यार सर के सबसे ज्यादा सी सही होते हैं तो इसका आंसर सी होना चाहिए, ऐसा नहीं है। एग्जाम में जो भी ऑप्शन होगा उसे चूज करेंगे। तो the officer stop the car, officer ने कार को रोका to speak to the driver, किस चीज के लिए, ड्राइवर से बात करने के लिए, ठीक है। तो आपने हैड स्टॉप क्यों नहीं लगाया? हैड स्टॉप का यूज ये हो गया कि कोई काम ऑलरेडी ले चुका है, कोई ऑलरेडी जो काम है वो वहां पे अपना प्लेस ले चुका है, उससे पहले यदि कोई काम हुआ हो तो मैं पास्ट परफेक्ट का यूज करूंगा, otherwise past, past perfect tense का यूज हम एम ही नहीं करते। यहां पे पास्ट इंडेफिनिट का सिंपल यूज होगा, ठीक है। And the last on your screen number 20, Ravan was busy. Ravan नहीं, not Ravan, it's a Raman. Why am I saying we, Ravan? Raman was busy when we dash to see him. दोस्तों बहुत सिंपल है, रमन जो था वो बिजी था व्हेन वी, जब हम क्या किया हमने उसको देखने के लिए। When we go, went, gone या गोज। देखिए सेंटेंस पास्ट है तो प्रेजेंट आएगा नहीं। ये जो प्रेजेंट परफेक्ट, ये जो परफेक्ट टेंस का वर्ब की थर्ड फॉर्म जो लगी है गॉन, ये हमेशा किसी ना किसी वर्ब के संग आएगी, हैज, हैव, हैड या विल हैव, शैल हैव के संग। यहां पे ऐसा कुछ दे नहीं रखा, तो आपके पास केवल एक ही ऑप्शन बचा और जो मेरे सभी दोस्तों ने बिल्कुल अच्छे से सही किया होगा, when we went, that should be the right answer. Raman was busy when we went to see him. Raman busy था जब हम उसे देखने गए।
Simple everyone. तो ये थे आज के 20। मैं आशा करता हूं दैट्स इट। मैं आशा करता हूं दोस्तों कि सभी को ये क्लास बहुत अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी है तो मुझे जरूर लिखें नीचे कमेंट बॉक्स में कि आपको क्लास कैसी लगी। बाकी क्लास को शेयर करना ना भूलें। ये सभी क्वेश्चंस दोस्तों पिछले एग्जाम्स में आए हुए हैं किसी ना किसी रूप में। इसमें मैंने आपको बताया कि वर्ब के एक क्वेश्चंस थे। आगे वाली क्लासों में आपको कंजक्शन को देखने को मिलेगा, प्रेपोजिशन के अलग तरह के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे जो हम पहले भी कर चुके हैं। Adjective, adverb, active passive, narration, so many chapters are there from which, uh, I have chosen some kind of questions which are again and again repeated, right? So please just pay attention on those kind of things which are important for your exam. And if you have to write down with something, so please don't forget to write down over there on the comment box. So thank you doston, take care of yourself, don't forget to miss me, stay happy, stay healthy and stay hungry. Namaskar.